नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। ये हमारा खास कार्यक्रम है ऊंची उड़ान, जिसमें आज हम बात करेंगे कि, कि CA आप कैसे बन सकते हैं। इस विषय पर खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर सचिन विजय और डॉक्टर साधना सिन्हा। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Prabhasakshi में। सर, सबसे पहले मैं आपसे ही जानना चाहूँगी कि ये CA आखिर होते कौन हैं और इनका काम क्या होता है?
सी Chartered Accountant बेसिकली हमारे समाज के वो वर्ग हैं जिसके अंदर जो है सारा कंट्रोल होता है फाइनेंशियल सर्विसेज का।
जी।
हर इंसान जो अर्निंग करता है वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को टैक्स पे करता है एंड अकॉर्डिंगली उसकी एक लाइबिलिटी बनती है कि वो सही तरीके से जो है टाइमली अपने टैक्स पे कर सके।
जी।
एक आम इंसान की बात करूं तो उसके पास उतना समय नहीं होता है, ना ही उसके पास इतना रिकॉर्ड होता है कि वो किस टाइम पे क्या जमा करना है।
जी।
ऐसे में रोल आता है आपके CA का।
ओके।
तो CA बेसिकली जो है आपके इस तरह के सभी ट्रांजेक्शन की जो है पूरी देख रेख करते हैं, अकॉर्डिंगली अपना वो आपके टैक्स फाइलिंग करते हैं, आपको अलर्ट करते हैं टाइम टू टाइम कि ये टाइम आपका आ गया है, इस वक्त में आपको ये चीज़ पेमेंट करने का है।
जी सर, जैसे गवर्नमेंट सेक्टर में और प्राइवेट सेक्टर में CA की क्या भूमिका होती है सर?
गवर्नमेंट सेक्टर में बेसिकली देखिए, जहाँ भी ऑडिटिंग की बात आती है, जहाँ पे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होते हैं, वहाँ पे हर जगह पे CA का एक रोल बनता है, क्योंकि ऑडिट करने के लिए एक CA ही चाहिए जो आपका कंप्लीट ऑडिशन देखता है इसका कि आपकी इनकम कितनी है, अकॉर्डिंगली आपने कितने एक्सपेंस किए हुए हैं और इसके बीच में कितना बैलेंस मेंटेन हो पा रहा है।
जी। ओके। जी।
मालूम पड़ा किसी की इनकम जो है एक लिमिट तक है और उसके एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, इसका मतलब यहाँ से एक दिखाई पड़ता है कि यहाँ कुछ फाइनेंशियल जो है कुछ गड़बड़ी की गई है।
ओके।
तो यहाँ पे ऑडिट की खास ज़रूरत पड़ती है और ये ऑडिट जो है CA ही कर सकते हैं।
हम्म। ओके सर, जो CA की जो पढ़ाई होती है वो बच्चे को किस सही समय पर सोच लेना चाहिए कि आगे हम CA में फ्यूचर बना सकें?
जैसे ही बच्चा अपना क्लास टेंथ पास करता है उसके बाद ही उसको दिमाग में आता है कि उसको साइंस लेना है, कॉमर्स लेना है, ह्यूमैनिटीज़ लेनी है।
जी। जी।
तो कॉमर्स की जब बात आती है तो उसके दिमाग में पहला चीज़ स्ट्राइक करता है, that is CA, कि आगे जाकर CA बनने का इसका स्कोप है।
okay.
एल्दो की स्कोप और भी कई सारे हैं, CA है, सीएस है, सीएमए है, सब कुछ है, लेकिन उनमें CA को जो है हाईएस्ट प्रायोरिटी दी जाती है।
ओके।
जी।
जी, अब हम मैम से बात करते हैं। साधना मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगी, जो CA की पढ़ाई होती है, सर ने बताया कि टेंथ के बाद ही हमें सोच लेना चाहिए कि सही समय होता है, हम CA बन सकते हैं। टेंथ के बाद का क्या प्रोसेस होता है वो मैं आपसे जानना चाहूँगी।
पहले लोग अपने इलेवन ट्वेल्थ में कॉमर्स लेते हैं, कॉमर्स विथ मैथ्स प्रेफर ज़्यादा किया जाता है इसमें। Then after twelfth आपको अपना रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है CA foundation के प्रोग्राम में। आप अपीयरिंग कैंडिडेट बेसिस पे भी अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं।
एंड उसमें आपको करीबन लेट्स से कि अगर आपको मई में अटेम्प्ट करना है आपको, तो दिसंबर में आपको अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कराना पड़ता है।
ओके।
रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर टाइम पीरियड दो होते हैं, एक आपका दिसंबर के लिए होता है एंड एक आपका जून जून के लिए होता है।
जून के लिए होता है।
हाँ ठीक है।
ओके।
तो बेसिकली अगर आप अपने मई अटेम्प्ट के लिए एग्ज़ाम अपेयर करना चाहते हैं तो ऐसे केस में आपको थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करा लेना है CA Foundation के प्रोग्राम में।
जी।
Then we you can appear in the May examination and after that आप वो जब क्वालिफाई कर लेते हो देन आपको इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन में अपेयर करना होता है।
मैम फाउंडेशन में भी काफ़ी चीज़ें होती हैं, जैसे फाउंडेशन कोर्स का जो पूरा प्रोसेस होता है उसमें रजिस्ट्रेशन जब करा लेते हैं तो कितने समय का हमें पढ़ाई करने के लिए टाइम मिलता है?
हाँ। हम्म। हाँ, four months, around four months का हमें टाइम मिलता है आफ्टर रजिस्ट्रेशन।
फोर मंथ्स। हम्म।
एंड जैसे मैंने आपसे कहा कि दिसंबर में हम एग्ज़ाम अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर लेते हैं, देन आप अपियर कर सकते हो अपने मई एग्ज़ाम्स के लिए।
जी। ओके।
तो इसके अकॉर्डिंग जो है आपका फोर मंथ्स का टाइम पीरियड आपको मिलेगा।
और ये वैलिड कितने समय के लिए होता है?
थ्री इयर्स के लिए वैलिड होता है बेसिकली। हाँ,
सर मैम इसकी ना फीस वगैरह क्या होती है? क्या गवर्नमेंट इसका चार्ज लेती है कि कोई प्राइवेट यूनिवर्सिटी इसे कंडक्ट कराती है?
ये जो आईसीएआई इंस्टीट्यूट है अपना, जो कि अपना स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट में रजिस्टर्ड होता है, वो लोग बेसिकली इस ऑर्गेनाइजेशन को कंडक्ट करते हैं, रन कर रहे होते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
और इसकी जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस होती है वो आपका नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड होता है, एक्सक्लूसिव ऑफ आपका एग्जामिनेशन फ़ीस।
ओके।
एग्जामिनेशन फ़ीस आपको अलग से पे करना पड़ता है, which is your fifteen hundred rupees.
Okay. Ma'am इसके बाद अगर पढ़ा इस चीज मतलब फाउंडेशन के लिए पढ़ाई किस तरह से करे बच्चा, किस तरह से प्रिपेयर करे, क्या-क्या सब्जेक्ट होते हैं, किस तरह से एग्ज़ाम का फॉर्मेट होता है?
इसमें बेसिकली फोर पेपर्स होते हैं। एक पेपर होता है आपका principle and practice of accounting and auditing, then second paper is yours business law and correspondence, third paper आपका होता है business mathematics and logical reasoning, and fourth paper आपका होता है business economics and commercial knowledge.
ji. Okay.
इसमें पेपर वन एंड पेपर टू जो होता है वो आपका सब्जेक्टिव पेपर्स है which carries your hundred marks, and आपका paper three and paper four जो होता है वो ऑब्जेक्टिव पेपर होता है।
ओके।
ऑब्जेक्टिव पेपर बेसिकली क्या है, आपको उसमें नेगेटिव मार्किंग होती है जिसका वन फोर्थ आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा, ठीक है।
हम्म।
एंड इसकी तैयारी के करने के लिए बेसिकली यही है कि आप अपना इलेवेंथ ट्वेल्थ का जो फाउंडेशन है, स्पेशली जो आपका मैथमेटिक्स है एंड जो अकाउंटेंसी है, इनका बेस आप वहीं से स्ट्रॉन्ग करें।
हम्म।
वही चैप्टर्स जो आप अपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़ते हो, आपके फाउंडेशंस में वही चीज़ें सारी आती हैं।
हम्म। ओके।
थोड़ा सा हाँ
मैम नेक्स्ट लेवल पे जाने के लिए कितने मार्क्स वगैरह, कितने मार्क्स की ज़रूरत होती है?
हाँ फाउंडेशन के लिए एज सच में कोई मार्किंग क्राइटेरिया नहीं दिया गया है।
जी।
कोई भी बच्चा, चाहे वो साइंस का हो, कॉमर्स का हो या ह्यूमैनिटीज़ का हो, फाउंडेशन प्रोग्राम अपीयर कर सकता है।
ओके।
और उसमें बस यही है कि आपको उसमें फाउंडेशन में पर पेपर आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करना है और इन एग्रीगेट आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स आने चाहिए।
हम्म।
ओके मैम, फिर नेक्स्ट लेवल पे जाते हैं।
नेक्स्ट लेवल पर जाते हैं। आफ्टर फाउंडेशन आप जाते हो अपने इंटरमीडिएट प्रोग्राम में।
ओके।
आ, उसमें आपके दो ग्रुप्स होते हैं, group one and group two.
Okay.
उसमें जाने के लिए आपके दो क्राइटेरिया है, आइदर स्टूडेंट अपना CA foundation programme qualify करके आए, या फिर कई बच्चे ऐसे होते हैं जिन्होंने फाउंडेशन प्रोग्राम नहीं किया होता है और वो चाहते हैं आफ्टर ग्रेजुएशन कि वो CA के कोर्स में एंटर कर सकें।
हम्म। ओके।
कोई वर्किंग प्रोफेशनल्स होते हैं, वो कहते हैं कि मुझे CA करना है क्योंकि मैं उस फील्ड में काम कर रहा हूँ, ऑल्दो कि मैं साइंस स्ट्रीम का हूँ। तो ऐसे केस में उनको भी आईसीएआई ने एक राइट दिया है कि आप भी प्रोग्राम में एंटर कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आपके पास में ग्रेजुएशन में 55% मार्क्स होने चाहिए।
मैम ये किसी भी ग्रेजु किसी भी स्ट्रीम में कर सकते, कॉमर्स, साइंस, आर्ट, किसी में भी हो सकती है कि?
किसी भी स्ट्रीम के लोग कर सकते हैं। तो कॉमर्स के बच्चों के लिए ये कहा गया है कि आफ्टर ग्रेजुएशन आपके पास अगर 50% मार्क्स हैं तो आप इंटरमीडिएट में डायरेक्टली एंट्री पास कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
लेकिन जो साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़ के लोग हैं एक्सेप्ट फाइन आर्ट्स, उनके लिए आपको क्राइटेरिया दिया हुआ है कि आपको 55% मार्क्स होने चाहिए ग्रेजुएशन में, तो आप डायरेक्टली इंटरमीडिएट में कोर्स कर सकते हैं।
हम्म। कर सकते हैं।
प्लस जो डायरेक्ट एंट्री करते हैं इंटरमीडिएट कोर्स में, उनको नाइन मंथ्स का इंटर्नशिप ट्रेनिंग करना पड़ता है।
ओके।
तो ऐसे नहीं कि आपने आज चाहा एग्ज़ाम फॉर्म अपेयर करना और आपने एग्ज़ाम फॉर्म भर दिया और आप एग्ज़ाम दे सकोगे, नहीं, आपको नाइन मंथ्स का टाइम गैप चाहिए इंटरमीडिएट एग्ज़ाम्स को अपेयर करने के लिए।
ओके मैम, इसका वैलिडिटी कितने दिन का होता है?
अगेन इसमें भी थ्री इयर्स का टाइम पीरियड होता है जो आप वैलिड रहता है, और उसके बाद आप री रजिस्ट्रेशन दोबारा से करवा सकते हो।
और इसमें भी कुछ मार्क्स का होता है नेक्स्ट लेवल के लिए?
एग्जैक्टली. हाँ एग्जैक्टली. ये कम्प्लीटली आपका सब्जेक्टिव पेपर्स है।
हम्म।
हंड्रेड मार्क्स के पेपर्स होते हैं आपके दोनों ग्रुप्स में। फर्स्ट ग्रुप में फोर पेपर्स होते हैं एंड सेकंड ग्रुप में थ्री पेपर्स होते हैं। हंड्रेड मार्क्स कैरी करता है, बट इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है।
हम्म।
क्वेश्चन का पैटर्न कम्प्लीटली सब्जेक्टिव है, आपको सारे आंसर्स लिखने हैं, कोई ऑब्जेक्टिव पैटर्न नहीं रहेगा।
हम्म।
एंड इन एग्रीगेट आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए और पर पेपर आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करना पड़ेगा।
ओके, अब आते हैं थर्ड लेवल पे, जो सबसे टफ कहा जाता है CA का शायद, उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए?
आप जब इंटरमीडिएट कोर्स क्वालिफाई कर लेते हो, देन उसके बाद आपको थ्री इयर्स का आर्टिकलशिप ट्रेनिंग करना पड़ता है किसी भी CA के अंदर।
जी। जी।
आपने वो क्वालिफाई कर लिया, आपने वो टाइम पीरियड स्पेंड कर लिया, देन आपको CA फाइनल में uh, आप एग्जाम अपेयर कर सकते हो। अगेन उसके सेपरेट पेपर्स होते हैं, दो ग्रुप्स होते हैं, group one and group two. Again group one में फोर पेपर्स होंगे, ग्रुप टू में फोर पेपर्स होंगे।
हम्म।
एंड आफ्टर दैट आपको उसमें भी पासिंग क्राइटेरिया सेम रहेगा कि फोर्टी परसेंट पर पेपर चाहिए and fifty percent in aggregate चाहिए।
ओके।
आपने ये दोनों पेपर क्वालिफाई कर लिया, then you will become the CA, complete CA.
okay Ma'am, इसमें कुछ प्रैक्टिकल के लिए क्या चीज़ें कराई जाती हैं?
प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बेसिकली जो थ्री इयर्स का टाइम ड्यूरेशन दे रखा है आर्टिकल क्लर्कशिप में, जो आफ्टर इंटरमीडिएट होता है वो आपको एक CA के अंडर में करना पड़ता है, या तो आप प्राइवेट फर्म में कीजिए या तो आप किसी कंपनी में कीजिए। उसमें आपको ये सिखाया जाता है कि किसी भी कंपनी का टैक्स कैसे फाइल किया जाता है, कैसे टैक्स को मिनिमाइज़ किया जाता है, और जो भी बेसिक फॉर्मेलिटीज़ हैं जैसे बैंकिंग रेगुलेशन में आपको क्या फॉर्मेलिटीज़ करना होगा या आपको किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में आपकी अकाउंटिंग कैसे की जाती है, उन सब के बारे में आपको डिटेल सिखाया जाता है।
ओके, फिर इसके इस लेवल को क्रॉस करने के बाद हम कंप्लीट CA बन सकते हैं।
CA बन जाते हैं, बिल्कुल बन सकते हैं।
मैम, इसकी तैयारी किस तरह से की जाए, एक बच्चे के अंदर क्या योग्यता होनी चाहिए और उसको किस तरह से पढ़ाई करनी चाहिए? आप तो एक कोचिंग चलाते हैं, आपको आ, मतलब बहुत सारे बच्चे आते होंगे, तो आपका अनुभव क्या कहता है कि कहाँ कमी रह जाती है?
सबसे पहले कमी रहती है हार्ड वर्क में। लोग क्वालिटी एजुकेशन पे ध्यान नहीं देते, लोग कोचिंग तो ज्वाइन करते हैं बट सेल्फ स्टडी की बहुत यहाँ पे शॉर्ट कमिंग पाई गई है, बच्चे सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं। और दूसरी बात, पेशेंस लेवल रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप जानते हो कि ऑल ओवर इंडिया इसका रिजल्ट हार्डली वन और टू परसेंट ही रहता है, तो ऐसे केस में आपको गिव अप नहीं करना है, आपको ट्राई करना है और एक स्मार्ट वर्क की तरह पढ़ाई करते हुए देखना है कि कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और आपने क्या पूरे सिलेबस को कवर अप किया है कि नहीं किया है।
जी।
इन सब चीज़ों पे फोकस करना बहुत ज़रूरी है।
ओके मैम, योग्यता क्या होनी चाहिए एक स्टूडेंट की?
हम्म। योग्यता एक एक सिंपल स्टूडेंट भी अपना एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकता है। इसमें कोई नहीं चाहिए कि आपने 90 परसेंट स्कोर किया तभी आप CA बन सकते हो।
हम्म,
कई ऐसे बच्चे हैं, आपने भी कई एग्जाम्पल्स न्यूज़ में पढ़े हैं कि जो रिक्शा चलाने वाले बच्चे माँ बाप के बच्चे हैं वो भी CA क्वालिफाई कर लेते हैं।
बिल्कुल करते हैं।
तो उनके पीछे बस एक ही कारण है कि उन्होंने अपनी हिम्मत नहीं हारी, उन्होंने अपना जो डेडिकेशन है पढ़ाई की तरफ पूरी तरीके से दिया और उन्होंने सेल्फ स्टडी पे बहुत ध्यान दिया।
ओके।
और कोचिंग ये रोल प्ले करता है कि जैसे आप सेल्फ स्टडी करते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ों में स्ट्रगल करना पड़ता है, क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, आप बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ता है। हम लोग as a assist as a teacher आपको असिस्ट करते हैं कि कैसे आप शॉर्टकट ट्रिक्स के थ्रू क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, कैसे आप रूल्स को याद कर सकते हो, कैसे लॉज को फॉलो कर सकते हो, कहाँ वो लॉज लॉज आपके प्रैक्टिकल लाइफ से जुड़ा हुआ है। आपने इनकम टैक्स पढ़ना है तो इनकम टैक्स में आप कैसे अपने टैक्स को मिनिमाइज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से कोचिंग काफ़ी बड़ा योगदान देता है इन बच्चों को एग्जाम को क्वालिफाई करवाने का।
ओके मैम, आपने बहुत सिंपल तरीके से हमारे दर्शकों को बहुत कुछ बता दिया। सर, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो CA है, जो आज एमबीबीएस के कोर्स होते हैं, लॉ के कोर्स होते हैं, CA हमारे क्षेत्र में कितना लाभकारी है, इसमें कितनी ग्रोथ हो सकती है आने वाले समय में?
देखिए, ऐसा है कि हमारे समाज का डाइवर्जन जो है काफ़ी ज़्यादा है और हर फील्ड में हमें लोगों की ज़रूरत है जो काबिल लोग हों, जो पर्टिकुलरली उसी फील्ड में काम कर सकें।
जी।
तो पुराने ज़माने से जो है ये सिस्टम पहले से चलता चला रहा था। पुराने ज़माने आपको याद होगा हमारे मुंशी हुआ करते थे जो ये अकाउंटेंट काम करते थे कि पैसा जितना आया गया जितना भी है उसका हिसाब रखा।
जी। जी। हम्म।
अब ये चीज़ें काफ़ी बढ़ती जा रही हैं एंड अकॉर्डिंगली जो है इसके अकॉर्डिंग रिक्वायरमेंट्स भी काफ़ी बढ़ती जा रही हैं कि जहाँ पे स्पेसिफिक तरीके से आपका पर्टिकुलर काम किया जा सके।
जी। ओके।
अब ज़रूरत यह है गवर्नमेंट्स की जितने लॉज होते हैं, जो आपको टैक्स फाइलिंग करनी होती है, जो पेमेंट आपका रिसिप्ट होता है, तो अकॉर्डिंगली वो सारे नॉर्म्स को फुलफिल करते हुए आपका जो अकाउंट्स का पार्ट है वो अप टू डेट होना चाहिए, तभी आप लीगली जो है माने जाते हैं कि आप एक जेन्युइन इंसान हैं।
हम्म। जी सर, जैसे अ, पैसा भी हर चीज़ में बहुत महत्व रखता है, इसमें ग्रोथ कितनी हो सकती है, सैलरी का क्या मतलब रहता है अमाउंट वगैरह, कुछ आइडिया?
जी, CA जो कोर्स है ये आने वाले समाज के लिए बहुत बड़ा स्कोप है, जहाँ पे बच्चे जो है अपने आप को काफ़ी ब्रॉड स्कोप देखते हैं वहाँ पे, एंड अकॉर्डिंगली हर कंपनियाँ जो है अपने पास भी कंप्लीट CA की टीम रखती है, एक दो CA नहीं, पूरी CA की टीम।
जी। ओके। ठीक है, टीम रख।
तो अकॉर्डिंगली जो है जब उनकी हायरिंग की जाती है तो इसी पर्पज़ के लिए किया जाता है कि जितने भी एम्प्लॉयज़ वहाँ पे काम कर रहे हैं, जितनी भी डिफरेंट सोर्स ऑफ इनकम है हमारे पास में, और जितनी भी टाइप की लाइबिलिटीज़ बनती हैं, उन सभी की वो जो है एक रिकॉर्ड रखें अपने पास में, एंड then accordingly जो है उसका सारा हिसाब किताब जो है प्रॉपर तरीके से होना चाहिए।
जी। जी सर, आपने बहुत कुछ बताया कि आगे फ्यूचर है और कैसे बना जा सकता है। आप कोचिंग यहाँ पे पूरा आपका कोचिंग है, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि मूल मंत्र क्या अ, देना चाहेंगे हमारे दर्शकों को, जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, कि एक CA बनने के लिए कौन सा मूल मंत्र है जो आप अपने बच्चों को देते हैं?
बहुत सिंपल सा हिसाब किताब है, बहुत हार्ड वर्क नहीं करना है, स्मार्ट वर्क करना है।
जी। जी। स्मार्ट वर्क करना।
तो बेसिकली क्या होता है, कुछ लोग कहते हैं कि मेरे को आठ घंटे पढ़ना है, दस घंटे पढ़ना है।
जी।
दस घंटे पढ़ने के बाद भी अगर रिजल्ट नहीं आता है, it has no value at all.
Okay.
तो अकॉर्डिंगली हम लोग जो यहाँ पे ट्रेन करते हैं बच्चों को, वो उनको यही सिखाते हैं कैसे स्मार्ट वर्क करना है।
जी।
कारण क्या है कि जो पढ़ाई का जो कंटेंट है बहुत रिफाइंड है कि पर्टिकुलर उतना पोर्शन पढ़ने का है, उसके बाद वैसे एजुकेशन का तो कोई स्कोप ही नहीं है, मतलब कोई ब्रॉड है इतना ज़्यादा कि आप कहीं तक कर सकते हैं, लेकिन क्या है अपनी रिक्वायरमेंट्स क्या है वो देखते हुए पढ़ाई करनी पड़ती है आपको, एंड then उसकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है।
जी। ओके। ओके।
ऐसे में क्या होता है, जो हम लोग यहाँ पढ़ाते हैं वो तब तक पक्का नहीं हो पाता जब तक बच्चा खुद जाके घर पे प्रैक्टिस नहीं करता है।
नहीं करता है।
तो सेल्फ स्टडी बहुत की रोल है इसके अंदर में।
हम्म।
जिस बच्चे के अंदर सेल्फ स्टडी करने की क्षमता है, जिसके अंदर डेडिकेशन है, वो बच्चा हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई होगा। और हमारे इतने स्टूडेंट्स जो CA आज तक बन चुके हैं, वो आते हैं, हमसे आशीर्वाद लेते हैं इसी बात को लेके कि उन्होंने हमारे गाइडलाइंस को फॉलो किया।
जी।
कुछ खास करने की ज़रूरत नहीं अलग से।
ओके सर, कोचिंग कितना महत्व रखती है मतलब एक स्टूडेंट को CA बनाने तक के सफ़र में?
जी, बहुत मैटर करता है। बेसिकली क्या है, आज के बच्चे जो हैं बहुत रॉ हैं। रॉ इन द सेंस कि मतलब उनको पता है कि हाँ ये सब चीज़ करना है, लेकिन जब करने बैठते हैं तो उनको एग्जैक्टली वो खुद डाइवर्ट हुआ आते हैं कि मुझे एग्जैक्टली कितना करना है, कितने डेप्थ में करना है, कितना ब्रॉडली करना है।
जी।
यहाँ पे रोल आता है एक ऐसे गुरु की या एक ऐसे गाइड की जो उनको ट्रेन कर सके, समझा सके बेटा इतना पढ़ना है, इससे फालतू नहीं पढ़ना है, इससे कम नहीं पढ़ना है।
जी। जी।
तो ये हमारा रोल जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि बच्चे जो है प्रॉपर तरीके से एक डायरेक्शन वे में एफर्ट कर सकें।
तो सर हर अ, जो एग्ज़ाम होते हैं हर लेवल के, उन सब के लिए कोचिंग होती है?
जी बिल्कुल होती हैं।
जी।
फाउंडेशन की बात करें, इंटरमीडिएट की बात करें, फाइनल की बात करें, हर चीज़ की कोचिंग होती है।
होती है।
लेकिन समहाउ इसमें कहीं ना कहीं मेजर रोल है सेल्फ स्टडी का।
ओके।
हमारा काम है गाइडलाइंस देना, लेकिन स्टूडेंट कितना एफर्ट करते हैं वो बताएगा कि रिजल्ट कहाँ तक जाता है।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर। सर इन तमाम जानकारी के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ थे डॉक्टर सचिन और डॉक्टर साधना, जिन्होंने बहुत अच्छी बातें बताई कि सेल्फ स्टडी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और कोचिंग के थ्रू आप चीज़ें सीख सकते हैं, लेकिन आपको खुद से स्टडी करना बेहद ज़रूरी है एक अच्छा फ्यूचर पाने के लिए। तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। अगले वीडियो में कुछ नए मुद्दों पर फिर से मुलाकात होगी। नमस्कार।